हिंदू धर्म में तुलसी के पौधे को पवित्र पौधों में से एक माना जाता है। वास्तुशास्त्र के अनुसार जिस घर में तुलसी का पौधा होता है तो वहाँ का वातावरण सकारात्मक होता है और जिससे घर में कभी भी सुख समृद्धि की कमी नहीं होती है। घर में तुलसी का पौधा लगा करके विधि पूर्वक पूजा करने से माँ लक्ष्मी के साथ साथ भगवान विष्णु का आशीर्वाद भी हमें प्राप्त होता है। श्री हरि विष्णु को तुलसी अति प्रिय है। कई बार बदलते मौसम या फिर ठीक ढंग से रख रखाव ना करने के कारण तुलसी सूख जाती है। ऐसे ही आमतौर पर जब तुलसी का पौधा सूख जाता है तो उसे हटाकर उस गमले में नया पौधा लगा देते हैं। इसके साथ ही तुलसी के सूखे पौधे को जल में प्रवाहित कर देते हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं कि सूखी तुलसी का इस्तेमाल करके भी हम भगवान विष्णु को प्रसन्न कर सकते हैं और माता लक्ष्मी की असीम कृपा पा सकते हैं। तो दोस्तों, चलिए जानते हैं कि सूखी हुई तुलसी का इस्तेमाल हमें किस तरह से करना है जिससे कि भगवान विष्णु प्रसन्न हो और माता लक्ष्मी की कृपा हमें प्राप्त हो। इस जानकारी के लिए वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। और हाँ, अगर चैनल पे नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और अपने विचार हमें कमेंट बॉक्स में लिख करके ज़रूर बताइएगा। तुलसी का पौधा एक दिव्य पौधा है। ज्योतिष शास्त्र में तुलसी को बहुत ही महत्वपूर्ण माना गया है। ज्योतिष में तुलसी की मिट्टी, तुलसी की जड़, तुलसी के पत्ते और तुलसी की लकड़ियाँ आदि सभी को लाभकारी बताया गया है। ये जब हरी भरी होती हैं तब तो हमारे लिए लाभप्रद होती हैं, लेकिन सूख जाने के बाद भी इनका महत्व हमारे लिए कम नहीं होता है। ज्योतिष के अनुसार तुलसी के लकड़ी के कुछ ऐसे उपाय हैं जिनको हम आजमा करके कई प्रकार के लाभ प्राप्त कर सकते हैं। तो चलिए हम जानते हैं कि तुलसी की सूखी हुई लकड़ी से हम किस प्रकार से लाभ प्राप्त कर सकते हैं, कैसे हम भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी को प्रसन्न कर सकते हैं। दोस्तों, माता लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए हमें सूखी तुलसी की छोटी-छोटी सात लकड़ियाँ ले लेनी है। इसके बाद उन्हें एक सूत से बांध दें। फिर उन्हें घी में डुबोकर एक दीपक में रखकर भगवान विष्णु के सामने जलाएं, जिससे वो अति प्रसन्न होते हैं। इस उपाय को अगर हम एकादशी या किसी भी मास के कृष्ण या शुक्ल पक्ष की त्रयोदशी तिथि के दिन करें तो हमें माता लक्ष्मी और भगवान विष्णु की असीम कृपा प्राप्त होगी।
तुलसी की सात लकड़ियों को एक साथ लेकर के एक सूत या फिर एक सफ़ेद धागे से बांध लें। इसके बाद सप्ताह में एक बार इन्हें गंगा जल में डुबो दें और फिर पूरे घर में गंगा जल का छिड़काव इन लकड़ियों से करें। ऐसा करने से नकारात्मक ऊर्जा घर की समाप्त हो जाएगी और घर में खुशहाली और बरकत आएगी। तुलसी की सात छोटी छोटी लकड़ियाँ लेकर इनको बांध लें और विधिवत पूजा करने के बाद अपने पर्स, घर की तिजोरी या फिर धन वाले स्थान पर रखें। ऐसा करने से माता लक्ष्मी अति प्रसन्न होती हैं। इसके साथ ही पैसों की तंगी का सामना भी हमें कभी नहीं करना पड़ता है। घर में हमेशा धन धान्य की बरकत रहती है। दोस्तों, सूखी हुई तुलसी की जड़ बहुत ही उपयोगी होती है। तुलसी अगर सूख जाए तो उसकी जड़ लेकर के उसको साफ पानी से धो करके गंगा जल में डुबो दें, फिर उसे पोंछ करके सुखा करके एक कपड़े में बांध लें, फिर उसे घर के प्रवेश द्वार पर टांग दें। ऐसा करने से माता लक्ष्मी के साथ साथ भगवान विष्णु की असीम कृपा हमें प्राप्त होगी। घर में सकारात्मक ऊर्जा अधिक से अधिक प्रवेश करेगी और घर में खुशहाली का वातावरण बना रहेगा। अगर आपकी कुंडली में कोई ग्रह दोष है तो एक लाल रंग के कपड़े में थोड़ी सी सूखी हुई तुलसी की जड़ रख लें और इसे गले या फिर बाजू में पहन लें। ऐसा करने से आपकी कुंडली में ग्रहों की स्थिति सही हो जाएगी और आपके जीवन में जो भी परेशानी आ रही हैं वो दूर होंगी। tulsi ki sukhi हुई लकड़ी का चूरा बना करके गंगा जल में मिलाकर उसे घर में छिड़कने से घर की जो भी नेगेटिविटी होती है वो दूर हो जाती है। दोस्तों, अगर आप अपने जीवन में सफलता प्राप्त करना चाहते हैं तो आप जहां भी काम करते हैं उस स्थान पर tulsi ki sukhi lakdi रखें। ऐसा करने से आपको सफलता अवश्य मिलती है। सफलता मिलने की मार्ग में जो भी बाधाएं आ रही होती हैं वो दूर हो जाती हैं। आपके घर में या आपके काम करने की जगह पर जो भी नकारात्मकता होती है वो दूर हो जाती है और सफलता के नए मार्ग खुलते जाते हैं। सफलता मिलने के कारण आपके जीवन में तरक्की भी जल्दी आपको मिलती है। tulsi ki sukhi lakdi से चंदन का तिलक लगाना बहुत ही शुभ माना गया है। सूखी की तुलसी लकड़ी से चंदन लगाने से मानसिक तनाव दूर होता है, शांति मिलती है। किसी भी प्रकार का भय अगर आपके मन में होता है तो वो दूर हो जाता है। साथ ही सकारात्मकता का संचार आपके मन में होता है।
tulsi ki sukhi lakdi लेकर पति अपनी पत्नी के उल्टे हाथ में बांधे और पत्नी पति के सीधे हाथ में बांधे। इस उपाय को करने से वैवाहिक जीवन की सभी समस्याएं दूर हो जाती हैं और पति पत्नी के बीच प्रेम बढ़ता है। अगर आप धन वृद्धि चाहते हैं, अधिक से अधिक धन का लाभ चाहते हैं, तो tulsi ki sukhi lakdi को लाल कपड़े में बांधकर तिजोरी या फिर धन रखने के स्थान पर रखें। इससे माता लक्ष्मी का वास घर में बना रहेगा और घर में धन की वृद्धि होगी। साथ ही अगर कोई धन आपका अटका हुआ है वो लौट आएगा। तुलसी भगवान विष्णु को अत्यंत प्रिय है। तुलसी को अगर शरीर में धारण किया जाए तो कान्हा जी, विष्णु जी प्रसन्न होते हैं। tulsi की हुई सूखी हुई लकड़ी का अगर आप माला बना सकते हैं तो उसकी माला बना करके पहने। ऐसा करने से मन में सकारात्मकता का विकास होता है और धार्मिक भावना भी जागृत होती है। अगर आप tulsi ki lakdi को हवन में उपयोग करते हैं तो घर में सकारात्मक ऊर्जा का संचार होता है। आपके आसपास का वातावरण शांतिमय होगा और घर में सुख और सौभाग्य की वृद्धि होगी। दोस्तों, नहाने के पानी में tulsi ki lakdi डालकर स्नान करने से नकारात्मक ऊर्जा दूर हो जाती है और सकारात्मक ऊर्जा आती है। tulsi ki lakdi को नहाने के पानी में डालकर स्नान करने से भाग्य में वृद्धि होती है और राह में आने वाली हर बाधा दूर होती है। शास्त्रों के अनुसार tulsi ki lakdi के पानी से नहाने से मानसिक शांति मिलती है और तनाव दूर हो जाता है। इसके लिए tulsi ki lakdi के चूर्ण को यानी tulsi ki lakdi को पीसकर नहाने के पानी में डाल दे, फिर उसके बाद इस पानी से नहा ले। अगर आप तुलसी का पाउडर नहीं बना पाते हैं तो आप ऐसे ही tulsi ki lakdi को थोड़ी देर के लिए पानी में डाल दें। थोड़ी देर पानी में पड़े रहने के बाद उस लकड़ी को निकाल कर किसी साफ स्थान पर रख दे और इस पानी से नहा ले। पानी में इस्तेमाल की गई तुलसी को कभी भी बाथरूम में नहीं छोड़ना चाहिए, वरना ये अपवित्र हो जाती है। tulsi ki lakdi से स्नान करने का ये उपाय आप किसी भी अमावस्या के दिन कर सकते हैं। माना जाता है कि अमावस्या के दिन यह उपाय करने से सोया हुआ भाग्य चमक जाता है। आपके जो ग्रह अशांत होते हैं वो शांत होते हैं। यह उपाय हर क्षेत्र में सफलता दिलाता है, आपके vastu दोष को दूर करता है।
जिससे जीवन भर आपको धन धान्य की कमी नहीं होती है। तुलसी का पौधा धार्मिक और वैज्ञानिक दोनों दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण है। हिंदू धर्म को मानने वाले तुलसी के पौधे में जल चढ़ाकर दिन की शुरुआत करते हैं और शाम को तुलसी के पौधे में दिया जलाते हैं। इससे माता लक्ष्मी प्रसन्न होती हैं, साथ ही घर में सुख और शांति आती है। लेकिन तुलसी के पौधे में दिया जलाने के साथ साथ अगर तुलसी सूख जाए तो हम तुलसी की सूखी हुई लकड़ियों का भी दिया जला सकते हैं। तुलसी की सूखी हुई लकड़ियों से दीपक जलाने से घर की नकारात्मक ऊर्जा दूर होती है और सकारात्मकता आती है। तुलसी की सूखी लकड़ी का दीपक घर को बुरी नज़र से दूर रखता है और माँ लक्ष्मी आपके घर की रक्षा करती हैं। इससे कभी भी धन की कमी नहीं होती है। इस दीपक को घर में जलाने से रोगों से मुक्ति मिलती है और परिवार के लोगों का स्वास्थ्य अच्छा बना रहता है। ये दीपक वैवाहिक जीवन को मजबूत बनाता है। आप तुलसी के पौधे की लकड़ी से दिया जलाएंगे तो आपका वैवाहिक रिश्ता मजबूत होगा। इससे ग्रह और vastu दोष भी दूर होंगे। इसके लिए आप तुलसी की सात सूखी लकड़ियाँ ले लीजिए, उनको अच्छे से साफ कर लें, उनको सुखाकर फिर उस पर तेल या घी में भीगी हुई बाती लपेट दें और भगवान विष्णु के आगे इस दीपक को जलाएं। तुलसी की सूखी लकड़ी का दिया कार्तिक मास के पूरे महीने भगवान विष्णु के सामने जलाना चाहिए। इसके साथ साथ पूरे वर्ष आपको दशमी तिथि के दिन तुलसी के पौधे की सूखी लकड़ी का दिया जलाने से शुभ फलों की प्राप्ति होती है और माता लक्ष्मी प्रसन्न होती हैं। तो दोस्तों, ये थे कुछ उपाय तुलसी की सूखी हुई लकड़ी के। आप भी इन उपायों को अपना करके अपने जीवन में धन संपत्ति पा सकते हैं, माता लक्ष्मी भगवान विष्णु की कृपा पा सकते हैं। भगवान भोलेनाथ की कृपा आप सब पर बनी रहे। तो मिलते हैं अगली नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए राधे राधे।